क्लासेस में कहता चला आया हूँ। तो दोस्तों, आज हम इसी के बारे में बात करने जा रहे हैं कि हमारे gurukul जो भारत को विश्व गुरु बनाते थे, जो दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर इकोनॉमी बनाते थे, जो ज्ञान, विज्ञान, शोध, इन सब में भारत को जिन्होंने टॉप पर पहुंचाया, वो gurukul क्या रहे हैं और किस प्रकार की पद्धतियों के माध्यम से उन्होंने जबरदस्त तरीके से एक बात व्यवहार को तय किया। उम्मीद करता हूँ कि आज की क्लास में भारतीय प्राचीन पद्धतियाँ और किस प्रकार गुरु अपने शिष्य को ट्रेन करते थे, अनुशासित करते थे, उन्हें किस प्रकार सिखाते थे और भारत की शिक्षा व्यवस्था दुनिया में क्यों सबसे ऊपर थी और सबसे बड़ी बात है कि दुनिया के सबसे टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज भारत के पास थी, इसके क्या कारण थे। डेफिनेटली आप इसके बारे में जानना चाहते होंगे। अगर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर उस शेड्यूल को, उस मेथड को आप भी अपनी जिंदगी में लेकर आते हैं तो न सिर्फ आप एक बेहतरीन स्टूडेंट बन पाएँगे, साथ ही साथ आने वाले समय में आप दुनिया को रास्ता भी दिखा सकते हैं। तो क्या आप जानना चाहते हैं कि प्राचीन समय में gurukul की जो व्यवस्था थी, उस पर्टिकुलर टाइम में एक बच्चे का शेड्यूल कैसे हुआ करता था, उसका टाइम टेबल कैसे हुआ करता था? आप में से कितने लोग इसको जानना चाहते हैं, प्लीज मुझे बताएँ। तो शुरुआत करते हैं भारत की उस महान ताकत के बारे में जिसने पूरी दुनिया को आंदोलित करके रख दिया था और उन दिनों गुरुओं ने अपने शिष्य के लिए किस तरह का शेड्यूल बनाया था जिसकी वजह से भारत में जो आर्यभट्ट, श्री कृष्ण, श्री राम, ये सभी गुरुकुलों की देन थे। चरक, पतंजलि, ब्रह्मगुप्त, ऐसे महान शिक्षक, महान शोधार्थी जिन्होंने मानवता, जिन्होंने दुनिया को रास्ता दिखाया, आखिर क्या था गुरुकुलों में जिसकी वजह से हमें आगे जाने में बहुत मदद मिली। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं उस चीज के बारे में जिसको जानने के बाद आप बहुत रोमांचित होंगे और साथ ही साथ इस क्लास के बाद आपको जबरदस्त गर्व की अनुभूति होगी कि हमारा देश क्यों ज्ञान के शिखर पर बैठा हुआ था। और हमारी जिम्मेदारी है आज सिविल सर्विसेज डे पर ये हम प्रण लेंगे कि भारत को अगर विश्व गुरु बनाना है तो उसमें हमारा योगदान बहुत सक्रिय होना चाहिए और विश्व गुरु बनाने के लिए जो ताकत है वो भारत में है। अगर याद होगा, मैं हमेशा अपनी क्लासेस में कहता चला आया हूँ कि मैं वेस्टर्न मॉडल को एक्सेप्ट नहीं करता हूँ और अगर पूरी दुनिया को बचाना है तो पूरी दुनिया को बचाने का जो कोर कॉन्सेप्ट है वो भारतीय दर्शन में ही उपलब्ध है। अगर मेरा कोई स्टूडेंट पहले से मुझे सुनता चला है, जिसने तमिलनाडु की मेरी क्लास की हो या मेरी अभी एमएपी की क्लास की हो, कि वसुधैव कुटुंबकम और सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया, इसका जो कॉन्सेप्ट है वो केवल भारत के पास है। और भारत ही पूरी दुनिया में जो जलवायु परिवर्तन हो रहे हैं, जो युद्ध हो रहे हैं, इनसे बचाने का जो तरीका है वो केवल और केवल भारत के पास उपलब्ध है। तो हम आज इस सिविल सर्विसेज डे पर यह समझें कि किस प्रकार हम बेहतरीन कर सकते हैं विश्व गुरु के अपनी इस ताकत को पहचान सकते हैं, भारत विश्व गुरु क्यों था इसके बारे में जान सके। और क्लास की भी मैं जो शुरुआत करने जा रहा हूं वहां आज आप इस भारत शब्द को ही अलग तरीके समझोगे। शायद आपको लगता होगा, आपको पढ़ाया गया होगा कि भारत का नाम भरत कबीले, हमें इसी रूप में किताबों में पढ़ाया जाता है कि एक भरत नाम का जो है राजा थे, एक कबीले के राजा थे, उन्होंने पे इस देश का नाम पड़ गया। जरा भारत के उत्तर दक्षिण विस्तार को देखो तो इतना बड़ा भारत एक कबीले के राजा के नाम पर नहीं पड़ सकता। इसके पीछे कुछ बहुत बड़ा कारण होगा। और हमें एक गलत तरह का इतिहास पढ़ाया जाता है, हमें बहुत ही एक तुच्छ तरह का इतिहास पढ़ाया जाता है, जहां पर तमाम इतिहासकार जो फॉरेन से आए हुए हैं या जो लेफ्ट लिबरल हैं, वो हमें अक्सर जो है वो इस तरह की चीजें पढ़ाते हैं कि हम कबीले थे, हम छोटे-छोटे हिस्से में बचे थे, हमारी संस्कृति बहुत पिछड़ी हुई थी। लेकिन आज हम भारतीय इस बारे में जानेंगे कि हमारा नाम आया कहां से। तो चलिए शुरुआत करते हैं और समझते हैं इस चीज को। और भारत को एकजुट करने वाले सरदार पटेल, जिन्होंने भारतीय सिविल सेवा को स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया कहा था, उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत, एक जबरदस्त बात है, आज हम सभी अभिनंदन करते हैं इनका। और आज हम प्रण लेते हैं कि हम भी इस सर्विस का भाग बनेंगे और राष्ट्र को, भारत को उस जगह पहुंचाएंगे जहां पर इसको होना चाहिए। तो मोहब्बत लिबास नहीं जो हर रोज बदल जाता। मोहब्बत कोई लिबास नहीं, कपड़े नहीं है कि हर रोज बदल दो। अरे मोहब्बत तो एक कफन है जो पहनकर कभी उतारा नहीं जाता। कफन तो फिर अब इंसान के साथ ही जाता है। तो अगर देश से प्यार है, अगर देश से मोहब्बत है, तो फिर ये क्या होना चाहिए? ये अब कभी नहीं जानी चाहिए। ये प्रण है हमारा। तो इस बात को याद रखना कि मोहब्बत कोई लिबास नहीं जो हर रोज बदला जाता, मोहब्बत तो एक कफन है जो पहनकर कभी उतारा नहीं जाता। तो जिंदगी में अपने रास्ते से बढ़कर कोई और चीज नहीं हो सकती है। और यहीं से अपनी क्लास की शुरुआत करता हूं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और क्लास के आखिरी में मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस अनाउंस करने जा रहा हूं जो आपके बहुत काम आ सकती है। तो बहुत ध्यान से सब लोग सुने, समझें। और आज ईद मुबारक और सिविल सर्विसेज डे पे आप सभी को बहुत बहुत बधाई, जिसमें gurukul और कॉन्सेप्टर बैच जो है उस पर थर्टी परसेंट हमारा डिस्काउंट चल रहा है। इसके विषय में मैं पहले भी बात कर चुका हूं, आगे हम लोग भी और डिस्कस करेंगे। सो लेट्स हम यहां से शुरुआत करते हैं अपनी। चलिए दोस्तों, विश्व गुरु भारत। तो विश्व गुरु भारत हमने ये नाम सुना है, हमें अक्सर ए एल बॉशम पढ़िए या कोई भी आप किताब पढ़िए तो उसमें कहा जाता है भारत, भारत नाम भरत नाम के कबीले से आया जाता है। हमें इस तरह की चीजें बताई जाती हैं। और जब हम सनातन संस्कृतियों के बारे में पढ़ते हैं, जब हम सनातन चीजों के बारे में पढ़ते हैं, तो हमें पता चलता है कि भारत का जो ज्ञान था वो बहुत बड़ा था। आप में से अगर यूनिवर्सिटीज की बात होगी, मैंने जब तमिलनाडु की क्लास हिस्ट्री में पढ़ाया था तो मैंने वहां आपको बताया था कि हमें बताया जाता है कि तक्षशिला विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय, यही हमारे पास थे। मैंने आपको बताया था कि भारत के पास हजारों की संख्या में विश्वविद्यालय हुआ करते थे, यूनिवर्सिटीज हुआ करती थी, और इक्यावन प्रतिशत महिलाएं उसकी जो है वो जिसे कहते हैं ना कि कुलाचार्य या वाइस जो हमारी चांसलर होती हैं, वो वहाँ हुआ करती थी, महिलाएँ हुआ करती थी, इतनी विदुषी महिलाएँ थी। तो ये जबरदस्त आंकड़ा था। हमारे पास जो है वो साढ़े छह लाख गाँव है और ज्यादातर गाँव में gurukul हुआ करते थे। और भारत में जो ज्ञान था, जो नॉलेज का परस्यूट ऑफ नॉलेज जिसे कहा जाता है, वो एक सामुदायिक सब्जेक्ट हुआ करता था। किसी की मदद के बिना ये समाज का उत्तरदायित्व होता था कि वो नॉलेज को आगे ले जाने का काम करें। भारत वो पुण्य भूमि है और हमें ये बताया जाता है कि किसी कबीले के राजा के ऊपर जो है इसका नाम रखा गया। आज मैं आपको बताऊँगा कि भारत ज्ञान के शीर्ष पर क्यों था और आगे इसके साथ-साथ क्या-क्या हुआ। तो आगे चलते हैं और हम समझते हैं कि भारत जो शब्द है वो बेसिकली तीन हिस्सों में मिलकर बना हुआ है। ये तीन चीजों से मिलकर बना हुआ है, भ धन रा धन त, ठीक है। ये तीन शब्द हैं भारत के, जहाँ भा का मतलब होता है ज्ञान का प्रकाश। बड़े ध्यान से समझना, एक नई थ्योरी, एक नई चीज बता रहा हूँ। ज्ञान का प्रकाश, क्योंकि ये जो ज्ञान है वो पूरी दुनिया में फैलता है। और हम वो लोग थे जिन्होंने कहा था सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया। हम वसुधैव कुटुंबकम वाले लोग हैं, भारतीय संस्कृति के लोग जो है वो पूरे दुनिया के लिए है। तो भारत शब्द का मतलब ये किसी कबीले के राजा के ऊपर नहीं था। भ का मतलब होता है ज्ञान का प्रकाश, र यानी दूर दूर तक फैलाने वाला, और त यानी पहुँचाने वाला, यानी ज्ञान के प्रकाश को दूर दूर तक पहुँचाने वाली जो पुण्य भूमि है। फिर से सुनना, ज्ञान के प्रकाश को दूर दूर तक पहुँचाने वाली जो पुण्य भूमि है उसे भारत कहा जाता है। यानी हमारे पूर्वजों ने इस बात को बड़ी गहराई से समझ लिया था कि पूरी दुनिया में जिस चीज की आवश्यकता है वो है नॉलेज। पूरी मानवता को जो सशक्त करता है उसको हम लोग बोलते हैं नॉलेज, ज्ञान। और ये ज्ञान का प्रकाश जो है उसका जो स्रोत है, जैसे जो दीपक होता है उसका जो लौ होती है वो पूरे प्रकाश का स्रोत होती है। तो पूरे संसार में जो ज्ञान के प्रकाश का स्रोत है और अपने ज्ञान को सिर्फ अपने तक सीमित ना रखकर पूरी दुनिया तक पहुँचाने वाला जो देश है वो पुण्य भूमि कौन सी है? हमारी पुण्य भूमि भारत है। वेस्टर्न जब कोई ज्ञान पकड़ता है तो वो उसका पेटेंट करा लेता है, उस पर बौद्धिक संपदा अधिकार मांग लेता है। हमने कहा कि ज्ञान पूरी मानवता के लिए है। हम जो अर्जित करेंगे उसका मकसद लाभ कमाना नहीं, उसका मकसद पूरे संसार, पूरी मानवता का भला करना है। अगर मेरी ये बात आप तक अच्छी लगी हो और ये नई परिभाषा अगर आपको पता चली हो तो मैं आज आपका अप्लॉज चाहता हूँ, आपकी प्रशंसा चाहता हूँ, क्योंकि बचपन से मुझे भी यही पढ़ाया गया था, आपको भी यही पढ़ाया गया होगा कि भरत कबीले के राजा के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा। अरे भारत का विन्यास तो देखो, अफगानिस्तान से लेकर नॉर्थ ईस्ट तक और इधर समुद्र की तलहटी से लेकर हिंदू कुश तक भारत का विस्तार ही विस्तार है। एक कबीले के राजा के नाम पर इतनी बड़ी भूमि का नामकरण नहीं हो सकता, क्योंकि ऐसे जाने कितने कबीले थे।
भारत शब्द का मतलब बहुत गहरा है। अगर मेरी बात आप तक पहुँची हो और अगर मेरी बात में आपको भारत का नागरिक होने के नाते, इस पुण्य भूमि में पैदा होने के नाते एक दंभ पैदा हुआ हो, एक अभिमान, एक गर्व की भावना आई हो, तो मैं आप सभी से कमेंट चाहता हूँ। और आने वाले समय में जब भी कोई कहे भारत में क्या रखा है, बताना कि पूरी दुनिया को कहो कि भारत का मतलब तो जानो, इस महान भूमि के बारे में तो जानो कि यह कितनी पुण्य भूमि है कि पूरी दुनिया को ज्ञान का प्रकाश देने वाला देश भारत है। राइट, ये है भारत। तो ज्ञान का प्रकाश, और वो कहता है कि यह मानवता की भलाई के लिए प्रयोग होने वाली चीज है, इसको सब तक पहुँचने दो। और यही कारण है कि समय के साथ जब भारत अपने ज्ञान के चरम पर पहुँचने लगा तो यहाँ से ये प्रकाश धीरे-धीरे अरब देशों में पहुँचा। अरब के विद्वानों ने इन भारतीय ग्रंथों, वेदों, यहाँ के जो शोध हैं, चाहे वो ब्रह्मगुप्त का शोध हो, आर्यभट्ट का शोध हो, भारत के ग्रंथों को विदेशियों ने कहा कि ये पोंगा पंडितों का ग्रंथ है, ये धार्मिक ग्रंथ है। भारत में कभी धर्म ग्रंथ में तुमने गणित और विज्ञान की परिभाषाएँ कहाँ सुनी है? भारत के जितने भी वैदिक तंत्र हैं वो दर्शन से लेकर, ज्ञान से लेकर, गणित से लेकर बहुत गहराइयों तक ये छुपे हुए हैं, बहुत गहराइयों तक विस्तृत हैं। तो अरब देशों ने इसका कराया अनुवाद, और जब इसका अनुवाद कराया तो ये अरब जगत का गोल्डन पीरियड बन गया, ये गोल्डन पीरियड बन गया। अरब तेजी से बढ़ने लगा। अब उस क्षेत्र में जो क्रिश्चियन समुदाय था, जो ईसाई समुदाय था, उसको डर लगने लगा कि अरब आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। इन्होंने क्या किया, इन्होंने अरबों के ट्रांसलेशन को अपने पास लेकर चले गए, अपने पास लेकर चले गए। बोले यही ज्ञान का स्रोत इनकी उन्नति का कारण है जो भारत से इन तक आया। भारत की पुण्य भूमि को समझो। और फिर इन्होंने उसको अपनी तरफ अनुवाद किया, और जैसे जैसे वो भारतीय ग्रंथों का अनुवाद होने लगा, इनके यहाँ ज्ञान की मात्रा बढ़ गई, और इसी को वो लोग रिनासा के नाम से जानते हैं। आप लोगों ने पढ़ा होगा, यही रिनासा कहलाता है, पुनर्जागरण कहलाता है। इसका स्रोत भारत का ज्ञान था, बड़े ध्यान से समझना। और उसके बाद इन सभी ने मिलकर भारत पर आक्रमण करना शुरू किया, और साथ ही साथ आगे चलकर जब अंग्रेज आए, जब ब्रिटिश आए, तो इनको ये समझ में आ गया था, इनके पास सारे डॉक्यूमेंट थे कि भारत ही वो देश है जो ज्ञान के जो है वो शीट्स पर बैठा हुआ है। तो उन्होंने समझ में आया कि इस देश पर हम कब्जा नहीं कर सकते जब तक हमें इसको इसके ज्ञान, इसकी परंपराओं से हम काट नहीं देते, इसकी संस्कृत से हम काट नहीं देते। और फिर एक बहुत बड़ा षड्यंत्र शुरू हुआ और यहाँ पर इसको काट कर बाहर कर दिया।
हमें हमारे ही ज्ञान से दूर करने का एक बहुत बड़ा साजिश रचा गया। हमें इनकी किताबों की तरफ लेकर गया, इनकी भाषा की तरफ लेकर गए, ताकि हम मजबूर हो जाएं, जो हमें ये बता रहे हैं हम ये पढ़ें। और आज हम भारतीय, हम ना अपने देश के बारे में जानते हैं, ना अपनी परंपराओं के बारे में जानते हैं, ना अपनी उन महान जो हमारे पास गाथाएं हैं उसके विषय में हम जानते हैं। हम अगर जानते हैं तो हमारा एक दिमाग में चलता है वो मानसिक गुलामी है, वो अंग्रेजों की दी हुई शिक्षा है, उनकी बताई गई सारी चीजें हैं जिसको हम आज करने को तैयार हो जाते हैं। तो ये भारत की महान भूमि थी। अब सवाल यह है कि भारत इस ज्ञान के इस शीर्ष पर पहुंचा कैसे? आयुर्वेद, चिकित्सा, शल्य चिकित्सा, युद्ध कला, ज्ञान, विज्ञान, दर्शन, खगोल, गणित, इन सब में, इन सब में कोई ऐसी विधा नहीं है। संगीत, नृत्य, इन सभी में भारत इतने टॉप पर कैसे पहुंचा, यह समझना बहुत जरूरी है। और ये जो सारा भारत का ज्ञान का स्रोत था, ज्ञान का स्रोत था, और ये मैं नहीं कह रहा हूं, अंग्रेजों ने ब्रिटिश पार्लियामेंट में यह बात कही कि भारत में हर गांव में एक gurukul है और वो किसी से कोई पैसा नहीं लेता, और भारत के ज्ञान का स्रोत ये gurukul, अगर हमने इसको खत्म नहीं किया तो भारत को कभी गुलाम नहीं बना पाएंगे, क्योंकि भारत की ताकत पैसा नहीं है, ये बाई प्रोडक्ट है, अपने आप इनके पास आता है। भारत की ताकत युद्ध भी नहीं है, क्योंकि आज जो विजेता है कल वो हारेगा। भारत की ताकत ज्ञान है, क्योंकि वो अक्षुण्ण है, वो कॉन्टिन्यूअस है, और भारत इसी ज्ञान के कारण सब कुछ पैदा कर सकता है जो वो चाहता है, चाहे वो राज व्यवस्था हो, चाहे वो अर्थव्यवस्था हो, युद्ध नीति हो, चाहे वो संगीत, कला, पदार्थ, मेटलर्जी, हर चीज का मास्टर अपने ज्ञान की वजह से। इन्होंने कहा वो खजाना भारत ने छुपा रखा है और गांव-गांव में ये खजाने छुपे हुए हैं, अनंत श्रृंखलाएं हैं। जब तक हम इसको सिस्टमैटिकली नहीं तोड़ेंगे।